अब से छप्पन वर्ष पहले सन 1911 की बात है। मैं उस समय स्कूल का विद्यार्थी था। पंडित श्री कृष्ण हरिहर लेकर जी से संगीत सीख रहा था। उनके गुरु Pandit Vishnu Digambar Paluskar अपने शिष्यों के साथ काशी में आए थे। उनके संगीत का कार्यक्रम बांस फाटक के हॉल में रखा गया। पंडित हरिहर लेकर मुझे भी संगीत सुनने के लिए ले गए। प्रातःकाल का समय था। कुछ समय तक पहले Pandit Vishnu Digambar Paluskar के शिष्यों का गायन वादन चलता रहा। अंत में Pandit Vishnu Digambar Paluskar मंच पर आए। उस समय पंडित जी दाढ़ी नहीं रखे हुए थे। लंबा कोट और पतलून पहने हुए थे। सिर पर राजस्थानी ढंग का एक सुंदर साफा बांधे हुए थे। लंबी मूंछ थी। उनके भव्य मुख पर एक अद्भुत तेज था। पंडित जी के लिए एक कुर्सी लाई गई। उस पर बैठकर पंडित जी ने अपना गान प्रारंभ किया। कुर्सी के पीछे दो शिष्य खड़े होकर तंबूरा बजा रहे थे। पंडित जी ने आसावरी राग में निवरिया झांझरी आन पड़ी मझधार ख्याल गाना प्रारंभ किया। जिन्होंने पंडित जी का गाना उनके जीवन के केवल उत्तर काल में सुना है, वे इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते कि पंडित जी अपनी जवानी में किस प्रकार गाते थे। पंडित जी की गायकी की विशेषता थी आलापचारी, लयकारी और बोलतान। शुष्क, निरक्षर, केवल आकार की ताने पंडित जी बहुत कम लेते थे। आलाप पंडित जी पहले मध्यस्थान में प्रारंभ करते थे। थोड़ी देर तक मध्यस्थान में आलाप करने के अनंतर वो मंद्रस्थान में आलाप प्रारंभ करते थे। उस दिन पंडित जी ने मंद्रस्थान में काफ़ी देर तक काम किया। संगीत के विद्यार्थी होने के नाते मैं उनके गान को बहुत ध्यानपूर्वक सुन रहा था। थोड़ी देर में पंडित जी मंद्रस्थान के षड्ज स्वर पर आए। मैं हॉल के अंतिम बेंच पर बैठा था, किंतु वहाँ तक पंडित जी का मंद्र का षड्ज स्पष्ट रूप से सुनाई देता था। पंडित जी बिना माइक के गाते थे। उन दिनों तो माइक था भी नहीं। मेरे आश्चर्य की सीमा न रही जब मैंने ये देखा कि पंडित जी मंद्र षड्ज से भी उतरकर अणुमंद्र में आ गए और अणुमंद्र के पंचम स्वर तक बहुत सरलता से काम कर रहे थे। धीरे धीरे पंडित जी मध्यस्थान में आकर तार स्थान की ओर मुड़े। उनके तारस्थान के स्वर भी बड़ी मधुरता से लग रहे थे। बांस फाटक का हॉल टिन से छाया हुआ था। पंडित जी के तारस्थान के स्वर इतने जोरदार और पाटदार थे कि जब वे ऊपर छत की टिन से टकराते थे तो उन स्वरों की प्रतिध्वनि टन टन स्पष्ट रूप से सुनाई देती थी। आलाप के अनंतर कुछ तानों का काम चला और फिर लयकारी और बोल तानों का। गान समाप्त करने की शैली पंडित जी की निराली थी। वो पहले एक छोटी सी तान तीन चार स्वरों की लेते थे। उसके अनंतर अपनी तान में एक एक स्वर बढ़ाते जाते थे। यह क्रम मध्य स्थान में प्रारंभ होकर मंद्र स्थान में जाता था और अंत में गान एक लंबी तान से समाप्त होता था, जिसमें क्रम से मंद्र स्थान के षड्ज से तान प्रारंभ होकर अतितार के षड तक जाती थी। उस दिन आसावरी भी ऐसी ही एक तान से समाप्त हुई। संगीत शिक्षा और संगीत प्रचार का कार्य जैसा पंडित जी ने किया, वैसा आज तक कदाचित ही और किसी ने किया हो। 1901 में पंडित जी ने लाहौर में गांधर्व महाविद्यालय की स्थापना की और 1908 में बम्बई में। इन विद्यालयों में 40-50 विद्यार्थियों को पंडित जी अपने पास से खाना पीना, वस्त्र इत्यादि का खर्च देकर संगीत सिखलाते थे। क्रियात्मक संगीत के लिए पंडित जी ने कई ग्रंथ स्वरलिपि में प्रकाशित किए। भक्ति संगीत को प्रचार में लाने के लिए उन्होंने संतों के पदों को स्वरलिपिबद्ध करके भजनामृत लहरी शीर्षक से पाँच छह भागों में प्रकाशित कराया था। पंडित जी ने वृंदगान और वृंदवादन भी अपने विद्यालय में प्रारंभ किया था। उन्होंने ड्रिल के साथ गीत और अभियान गीत, मार्च सॉन्ग भी बनाए थे। रामायण की चौपाइयों को भिन्न भिन्न रागों में निबद्ध कर उन्होंने देश भर में उनका गान किया। Raghupati Raghav Raja Ram, पतित पावन सीताराम की धुन पंडित जी ने ही बनाई थी, जिसको महात्मा गांधी ने अपनाया और जिसका प्रचार सारे देश भर में हो गया। स्वर को उन्होंने दीर्घ तपस्या से इस प्रकार वश में कर लिया था कि अंत तक उनका स्वर पर अधिकार एक सा ही बना रहा। सन 1925 की बात है। कानपुर में पंडित जी ने एक संगीत परिषद की थी। उन्हीं दिनों कानपुर में इंडियन नेशनल कांग्रेस की भी बैठक चल रही थी। पंडित जी एक दिन उसमें राष्ट्रगान करने गए। सब मिलाकर श्रोताओं की संख्या लगभग पच्चीस हजार के थी। पंडित जी के सामने माइक रखा गया। पंडित जी ने माइक हटा दिया। कार्यकर्ताओं ने कहा, बिना माइक के इतने लोग आपका गान कैसे सुन सकेंगे? पंडित जी ने कहा, आप माइक अलग कीजिए, अभी देखिए लोग कैसे सुनते हैं। पंडित जी ने मध्य स्थान का कोमल धैवत अपना आरंभक स्वर रखा और खमाज राग में ये गान प्रारंभ किया, भारत हमारा देश है, इसके हित हम कुछ न कुछ कर जाएँगे। उनके शिष्य वर्ग जो पीछे तंबूरा बजा रहे थे, स्थायी में भी पूरा साथ न दे सके, क्योंकि स्वर बहुत ऊँचा था। जब पंडित जी ने अंतरा प्रारंभ किया तो सारे शिष्य चुप हो गए। उसमें वे बिल्कुल साथ न दे सके। पच्चीस हज़ार की जनता पंडित जी का एक एक शब्द सुन रही थी। उस भीड़ के किसी किसी कोने से धन्य है धन्य है का धीमा उद्गार सुनाई देता था। बुढ़ापे में इतना ऊँचा पाटदार और मधुर स्वर, जिसे पच्चीस हज़ार की जनता स्तब्ध होकर सुन रही थी। ये जल्दी में विश्वास में आने योग्य बात नहीं है। ये अद्भुत है, किंतु सत्य है। मैंने अपने जीवन भर में ऐसी पाटदार आवाज़ कभी नहीं सुनी और न किसी को यह कहते हुए सुना कि उसने कहीं भी ऐसी आवाज़ कभी भी सुनी हो। एक और संस्मरणीय घटना सुनाता हूँ। मैं कानपुर में प्रत्येक वर्ष संगीत परिषद किया करता था और पंडित जी प्रायः उसमें भाग लेने आते थे। सन 1928 की बात है। संगीत परिषद फूलबाग के किंग एडवर्ड मेमोरियल हॉल में चल रही थी। यद्यपि स्वयं सेवकों को मैंने ये आदेश दे रखा था कि दस वर्ष से नीचे का कोई बच्चा परिषद में प्रवेश न पावे, फिर भी न जाने कैसे एक महिला लगभग दो तीन वर्ष का एक बच्चा गोद में लिए हुए ऊपर गैलरी में आकर डट गईं। पंडित जी मंच पर बैठे गा रहे थे। राग सागर की प्रसिद्ध बंदिश ऐमन हमीर उन्होंने प्रारंभ किया था। जैसे ही उन्होंने अंतरा प्रारंभ किया, हर दरबार में कहा वे नायकी कि गैलरी में बैठी हुई महिला के गोद वाला बच्चा रोने लगा। मैंने स्वयंसेवक को बच्चे को चुप कराने के लिए भेजा, किंतु बच्चा भला क्यों चुप हो? वो और ज़ोर ज़ोर से रोने लग गया। पंडित जी ने इस कठिनाई का अनुभव किया। पंडित जी ने अपनी जोरदार आवाज़ में हर दरबार का बा अक्षर तार शट में रोक दिया और लगभग एक मिनट तक उसी तार शट पर रुके रहे। सारे हॉल में सन्नाटा छा गया। बच्चा चकित होकर उस स्वर की ओर आकृष्ट होकर उसे सुनने लग गया और फिर कभी नहीं रोया। अंत में एक और घटना का उल्लेख करना चाहूँगा। सन 1930 की बात है। कानपुर के डीएवी कॉलेज हॉल में मैंने संगीत परिषद का आयोजन किया था और वर्षों की भांति उस वर्ष भी पंडित जी परिषद में सम्मिलित होने आए थे। जीवन के उत्तर काल में पंडित जी ने ख्याल गाना छोड़ सा दिया था। केवल भजन गाया करते थे। कुछ लोग उन्हें निराभजनीक कहने लग गए थे। प्रातःकाल की बैठक चल रही थी। प्रयाग के श्री वामन राव ठकार ने आसावरी में एक बहुत अच्छा ख्याल गाया। इसके बाद ही पंडित जी की बारी आई। उस दिन पंडित जी को एक विचित्र जोश आया। उन्होंने बिलावल राग में तोम नोम प्रारंभ किया और पूरे डेढ़ घंटे केवल तोम नोम गाते रहे। गान में एक भी शब्द नहीं आने पाया। बहुत देर तक मंद्रस्थान के स्वरों में भी डुबकी लगाते रहे।
जब मध्य स्थान में आए तो ऐसा लगा मानो कोई कुशल तैराक स्वर लहरी की ऊपरी सतह पर अब तैर रहा है। गमक और मीट की प्रदर्शनी लग गई। राग की मार्मिक वेदना मुखरित हो उठी। लगता था भूलोक से उठाकर हमें किसी ने स्वर्गलोक में पहुँचा दिया हो। श्रोताओं में कुछ ही लोग ऐसे थे जो तोम नोम की बारीकी को समझ सकते हों, किंतु पंडित जी के स्वर और शैली का प्रभाव ऐसा था कि सब अवाक चित्रलिखित से बैठे रह गए। एक राग का डेढ़ घंटे तक केवल तोम नोम, कैसा क्षण था वो। <clears throat> गोस्वामी तुलसीदास जी ने एक घटना का वर्णन करते हुए कहा है, गिरा अनैन नयन बिनु बानी। उसी से मिलते जुलते शब्दों में कहना पड़ेगा, गिरा अश्रवण श्रवण बिनु बानी। जिसने उस तोम नोम को नहीं सुना है, वह वर्णन के द्वारा कभी उसके मर्म को न समझ सकेगा। पंडित जी दूसरे वर्ष नेपाल गए और वहाँ से लौटने के बाद 1931 में उनका देहावसान हो गया। एक अनुपम गायक, अद्वितीय शिक्षक, अद्भुत प्रचारक, अप्रतिम संगठन करता पंडित जी एक व्यक्ति नहीं, किंतु अपने में ही एक पूर्ण संस्था थे। अब कब और कहाँ फिर ऐसे लोग होंगे।